हेलो गाई गूड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब हूप करती हूँ अच्छी होंगे तो चलिए फ्रेंड्स आज हम बनाने वाले हैं मटर पनीर इसकी लिए हम पनीर ले लिए हैं करीब 400 ग्राम के हिसाब से और मटर ले लिए हैं हैं और शेल्स करें के हमने बाल साइज का पाम प्याज काथ लिया है तो चल जाए हैं लऌससण अधर्प छर्फ घर लिया हां अंधनय बत्ति बारिक करने हमने काट लिया है सबसे पहले देग के जल लाक के पनीर को पहले थोड़ा सा तल लेते हैं तो फ्रेंट्स पनीर हमारा तल चुका है तो अब हम इसे किसी बर्तन में निकाल लेंगे तो फ्रेंट्स कुकर हमारा गरम हो चुका है तो हम इसमें सबसे पहले तेल लेट कर देंगे सबसे पहले एक दाल चीनी और लों कि इसके साथ हम इसमें जीरे आड़ कर देंगे और सूखी में हमने इसमें इसमें यूज किया है इंज हे घर दिंगे अब अब इसमें प्याज को आड़ कर देंगे अब श्छादा तो फ्रेंट्स पे आज हमारा शॉप्ट हो चुका है तो हम इसमें मॉटर एड़ कर देंगे अब इसके साथ ही हम इसमें कुछ मासाला एड़ कर देंगे फ्रेंट्स जीरा दन्यक पाउडर, हल्दी पाउडर, गर्म मसाला पाउडर, अध्रक लशन को हमने कुछ लिया है फ्रेंट्स उसे भी इसमें एड़ कर देंगे यह जाए कास्मेरी लाल विर्ष पाउडर तो फ्रेंट्स आप लोग देख पा रहे हैं मसाला हमारा भून चुका है और मटर भी शॉप्ट हो गया है तो अब हम इसमें पनीर जो तल के रख्ञा है उसको एड़ कर देंगे अब इसको अच्छे से मिक्स करके और धीमी आज पे इसको भूनेंगे फ्रेंट्स ताकि मसाला तेल छोड़ दें तो फ्रेंट्स इसके साथ ही हम इसमें टमाटर भी एड़ कर देंगे तो फ्रेंट्स सब्जी हमारे लवक भुना चुका है तो हम अब पानी थोड़ा सा गर्व कर लेते हैं गर्व पानी एड़ करने से फ्रेंट्स सब्जी हमारा जल्दी बन जाएगा तो आपनी हम ने एड़ कर दी है तो थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे ताकि सब्जी और पानी एकसद मिक्स हो जाए तो फ्रेंड्स हमारा गर्मा गरम मटर पनीर बनके तयार हो चुका है तो अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा बारीक कटा हुए धनिया भी ऐड़ कर देंगे और थोड़ा सा गरम मसलब पाॉडर भी इसके ऊपर हम ऐड़ कर देंगे friends तो friends अगर आप दो को हमारा यह वहला रेसिपी पसंद आया हो तो हमारे channel को like करें नो लाइक करें, subscribe करें जाद सज़दा करें और comment box में comment करके बताए कि हमारे recipe कैसा लगा आप लोगों को Thank you झाल